हाई अब्रीवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल अश्रिया तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ करवा चौत मेकप लुक और यह मेकप लुक मैंने अपनी दीदी पे किया है वह आई वी थी तो बहुत मनाने के बाद वह रेडी हो गई कि ठीक है चलो मैं करवा ल प्राइमर लगाओंगी और यह प्राइमर है और यह प्राइमर है और यह प्राइमर का भी काम करता है और प्राइमर का भी काम करता है तो एक ही प्रोड़क्ट दो काम कर दे रहा है बताओ और क्या चाहिए आपको तो यहां पे मैंने उसे अच्छे से लगा दिया है और क्य मैं नहीं बना इसे बनाया नहीं मैं तुसम नहीं है करते जा रही ती और यहां पर मैं उसे पॉंड बीबी क्रीम क्यों कि यही वो लेकर आई थी वो अपने शेड का कोई फाउंडेशन नहीं लाई थी और रहे अगर आप पाउंडेशन लगाना नहीं चाहते हो या कुछ ऐसा तो आप सीजी क्रीम भीवी क्रीम से भी मेकप कर सकते हो तो इसलिए मैं उसका ही प्रोडक्ट यूज़ किया है और यह जो बिबी क्रीम होता है इस अपने हाथों से भी इला सकते हो मैंने एसे ब्यूटी ब्ले पूरे फेस पे ताकि पेस सही लगे बेस अगर उच्छा हो जाता यह तो फिर मेंंकOP बना सही दिखता ह। तो यहां पर देख सकते हूँ क ie मैं उसे अच्छे से लगा देरी हूं जाँ बी लगा दिए हैं लिग्भाई ओर दोछ कोphon cruise कांचील ति क्योंकि मेरा शेड और दीडी के शेड में जादा कांतर नहीं है इस वजह से जो चीजें वह लेकर नहीं आई थी क्योंकि वो ऐसे कुछ धायी तो उतना सारा मेकप तो जैकर आई थी नहीं और फैलहीं था कि करवा-चौत में मेककड़ करना है वह तो अइवी थी तो थोड़ के यहां पे मैं उसे डिखा अबरे अखे मंग कर्राइब और यहां पर यहां डिखा an attached Quebec की चारीफेसर लगा लगाकरह का थैसे खार टीया और शक्ता सबस्टाइब लगा तो लिज्बे उसी से एन यां करने के यह एक अपर खार रहा है पर रहूं जादा कुछ नहीं कर रही क्योंकि इसके आइब्रोस सही है तो जादा डाग भी नहीं करना है मुझे क्योंकि जादा डाग कर देने पर बहुत अजीब सा लगेगा और यह हिलरी रोडा का आईशाडव पैलेट है इसी से मैंने रेड कलर लिया है और इसका आप देख सकते हो क कि इसने जो पहना है यह रेड और गोल्डन है तो मैंने सोचा कि पूरे आइलिट पे पहले मैं रेड कलर को ब्लेंड कर देती हूं और थोड़ा सा मैं शेप दे रही हूं विंग टाइप का और उसके बाद अच्छे से ब्लेंड कर दोंगी कि कोई मतलब हार्श लाइन ना और फिर फिंगर से ही मैं गोल्डन कलर को अपलाई कर दूंगी दम बीच में और देख सकते हो आपकी मैं कोई ब्रश यूज नहीं किया है और उसके बाद फिर मैं उसी से थोड़ा थोड़ा ब्लेंड कर दे रही हूं ताकि कोई हार्श लाइन ना दिखे और यह मेबलीन का और दूसरे पर दूसरे पर दूसरे लग जाएगा कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बहुत सही दोनों में लग जाता है अगोलों तो बहुत अब बहुत सब्सक्राइरा कि कि तुमेरा मैं इसे ऑफ समा घ्रेख कर दो यहां पर उसे मैंने अई-लाइनर लगा दिया है और अई-लाइनर के बाद फिर अब वमेय harshly I can take care with me में जादीवादी में सकते हृ तो डिंग क्याया तरहां बेडिंग में गांसा अप गार हो सकते हो तो मतलब अन्हीं तरहा heteron इसको भी मैंने कर्ड कर दिया है और एक बात पता है क्या उसे ना आइलैशेज लगाना नहीं आता वैसे तो मुझे भी ठीक से नहीं आता अभी भी बट फिर भी मैं लगा लेती हूं बट उसके आइस पे जब मैंने ये आइलैशेज लगाए हैं फॉल्स आइलैशेज इतने जब कोई दूसरा के आइलैशेज लगाता है तो बहुत आसानी से लग जाती है मैंने ये खुद देखा कि मतलब मेरे आखों पे जब मैं लगाती हूं तो मुझे दस बार ठीक करना पड़ता है बट उसकी आखों पे लगा तो बहुत आसानी से लग गया था और यहां पे मै फोस फेस पैलेट जिरो वन सटल समिट तो अच्छे से मैंने कॉंटोर कर दिया है और जो भी प्रड़क्ट मैं यूस मैंने यूस किया है इस वीडियो में उन सब का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दोंगी अगर आपको उमेंसे किसी को पच्छिस करना हो अब कर सकते हो और यह मैं उसे ब्लश लगा रही हूं और मेकप अलमोस्ट कंप्लीट हो चला है और ब्लश के बाद मैं हाइलाइटर लगाओंगी और फर्स टाइम है जब मैं ऐसे वीडियो बना रही हूं अगर कुछ गलती हो रही होगी तो उसे इग्नॉर कर देना और यह उस टाइम पे आई-लाइनर थोड़ा सा मतलब लगने का डर था कि उपर लगना जाए इस वज़े से मैंने बाद में लगाया मस्कारा को और यहां पे मैं मस्कारा यूस करी थी ब्लू हेवन का एक्स्ट्रीम लेंथ मस्कारा और यह अपर आई-लैश जोनों पर लगा दिया ह जैसे कि आपको दिख रहा है कि लोगा रही हूं और मस्कारा लगाने के बाद फिर मैं से लिपस्टिक लगाऊंगी और उसका लुक हो जाएगा कमप्लीट तो यहां पे मैंने अच्छ से मस्कारा उसे लगा दिया है और यह है मेबलीन का लिपस्टिक उतना शेड मुझे कि अब प्रोड़क्त का ठीक से याद नहीं है इसलिए मैंने कहा है कि दिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर लेना और वहां पे मेरा इंस्टा इड भी दिया हुआ है तो मैं तब इंसा इड का लिंक दिया हूँ है तो आप चाहो तो मुझे वहां पे फॉलो कर सकते हो तो आप लिप्स्टिक लो और एक पतला वाला ब्रश लो ब्रश में लिप्स्टिक को लगा लो और उसके बाद आप भी ऐसे आउटलाइन कर सकते हो ठीक है और इसके बाद मैं फिर लिप्स्टिक लगाऊंगी ठीक है तो यहां पे आप देख सकते हो कि मैं उसे लिप्स्टिक और लिप्स्टिक के बाद लोक हो जाएगा अब नहीं है? वीडियो अच्छी लगे लगे यमठीक शेह करना मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना है ये तो भूलना नहीं है भूल जाओगे तो ये गलत बात है फीकल बलकुल भी नहीं भूलना है और यह यहां पे हो गया और यह स्विस ब्यूटी का मेकप फिक्सर है मेकप फिक्सर भी लग गया और यह है फाइनल लुक आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियों में तब तक लिए बाई टेक के लव यू आल लाइक और सब्सक्राइब करना मत बुला